पानी पीए पानी नहीं थे, तहां मन पानी कहां से पीगो, डटरीन मन तो सब अपन अब बहर से पानी नांन के पीए थो, तहां मन देख दबबा पानी धैर के नाने रहते कि इतना टेम से पूरी अपना जाक लेगे गाउं में 2015 में प्रात्मिक स्वास्त केंद्र संचालीत हुआ है जिसमें पानी की काफी समस्या है करीब 10 गाउं से 12 किलोमेटर दूर से मरीज इलाज के लिए आते हैं जिनको पीने के लिए पानी भी नसीब नहीं होता है इसलिए मरीजों को काफी दिक्कत का सामना करना पड़ता है प्रयास दो तीन कर किये जा चुके हैं बोलके सुरवात में दो बोर पहले हुचकर बिटिंग के समय में जब बन रहता तो उसके बाद एक प्रयास हास्पिटल के तरफ से करा आए गया था चारों बोर जोंगा आज इस समस्या को लेकर मैंने इस विडियो बनाया और समधाय और हास्पिटल के स्टाफ के साथ इस समस्या को चल्चा की और पियची इंजिनियर को हास्पिटल में बोर लगाने के लिए आवेदन किया पत्रकार मोजे द्वारा जिस प्रकार से मुतलब भरदा कला में फास्पिटल में पानी की समस्या से अउगत कराया गया है वहां के ग्रामीनों यो डाप्टर यो अन्य लोगों द्वारा भी इस मामले में अउगत कराया गया था उसी को आधार मानते वे हम लोगों ने लोग स्वास्ते यांते कि उखाग द्वारा एक नर्प को खनन कर और लगबर तीन सो मेटर के करिमें पाइप लें बिछा कर उप्त समस्या का समाधन किया गया है वर्तमान में हास्पिटर में औरन रूप से पानी के प्रयापन मात्रा मरी लोगों को फ्राप सुपूरी है और इसमें सभी डॉक्टर रोगों का भी स्वायोग्रा इसके लिए मैं सभी का आभारी हूँ यहां पर पहले गोर्नी में के वाज़े सब्साइब काफी लोग लोग हो गयाँ था तिर。 महीने में मुश्केश से सरफ 1ाड डिलीव्री ही संपादित हो पाती थी क्योंकि पानी नहीं होने के वाज़े से बहुत सारे दिक्कते आरी थी अब वो दिक्कते नहीं हैं, अब महिने में कम से कम 6-6 साथ डिलीवरी हो रही है, अमरी जो कोई दिक्कत नहीं है, समय पर पानी उपलब्द है, पीने का पानी उपलब्द हो जा रहा है, इस विडियो के माध्यम से हमें बहुत मदद मिली, बहुत मुश्किलों के बाद ये ब झाल झाल